शायद ही कोई होगा जो चैटिंग के दौरान एक दूसरे को emoji ना भेजे। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि emoji के ज़रिए लोग अपनी भावनाओं को आसानी से समझा पाते हैं। हर साल दुनिया भर में 17 जुलाई को वर्ल्ड emoji डे भी मनाया जाता है। रोने से लेकर गुस्सा और बुखार सब एक emoji के ज़रिए समझाया जा सकता है। चलिए आज जानते हैं emoji आया कहाँ से। Emoji की शुरुआत 1990 के दशक में एक सौ छिहत्तर रंग बिरंगे आइकन से हुई थी। आज इनकी संख्या लगभग 2500 से अधिक है। ज़्यादा से ज़्यादा नए जुड़ रहे emoji smartphones पर चैटिंग की आदतों को बदल रहे हैं। इन दिनों सोशल मीडिया पर चैटिंग करने वालों के पास चुनने के लिए हज़ारों तरीके के emoji हैं, परंतु कुछ लोगों को अभी भी ये कम लगते हैं। उन्हें लगता है कि इनमें उनके समुदाय या उनके लुक वाले लोगों का ज़रा भी प्रतिनिधित्व नहीं है। स्माइलीज तथा उनका प्रयोग करने वालों का अध्ययन बर्लिन फ्री यूनिवर्सिटी के एक भाषा विज्ञानी कर रहे हैं। वह जानना चाहते हैं कि लोग उनका उपयोग किस तरीके से करते हैं और यह भी कि लोग किस तरीके की emoji की डिमांड कर रहे हैं और क्या इसकी कोई सीमा भी है। इसके अनुसार वर्तमान में कुल संख्या 2623 है, क्योंकि emoji जारी होने की प्रक्रिया में सालों लग सकते हैं। वैज्ञानिकों की नए emoji के लिए लगातार आग्रह मिलते रहते हैं और उन्हें यह तय करना पड़ता है कि उन्हें डेवलप करना है कि नहीं। अब हम बात करते हैं कि emoji पीले रंग का ही क्यों बनाया गया है। सिफ्ट मीडिया ने emoji पर एक स्टडी की है जो एक मोबाइल प्लेटफॉर्म है। स्माइली emoji के पीले होने के पीछे कोई मुकम्मल जवाब नहीं है। इसके पीछे कई कारण बताए गए हैं। कोरा पर कुछ लोगों का कहना है कि पीले रंग स्किन टोन को मेल खाते हैं, इसलिए स्माइली वाले emoji पीले ही होते हैं, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि ये बेहद सरल हैं, मुस्कुराते और खिलखिलाते हुए चेहरे मीडिया में हमेशा पीले दिखते हैं। इतना ही नहीं, चाहे स्टिकर्स हों या बलून, उनके रंग भी अधिकतर पीले ही होते हैं। यह रंग खुशी का प्रतीक होता है। वहीं एक तर्क था कि पीले रंग के बैकग्राउंड पर चेहरे की डिटेल्स साफ दिखती है, इसलिए चीज़ें उभर कर आती हैं। तो फ्रेंड्स, होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।